हे hey, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RoidRazer यूट्यूब चैनल में। सो फाइनली PUBG mobile lite का एक और नया अपडेट आ गया है। इस अपडेट में क्या कुछ नया है आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा कि इसको कैसे download कर सकते हो इस अपडेट को। सो इस अपडेट में गुड न्यूज़ है और बैड न्यूज़ भी है। बैड न्यूज़ क्या है वो पहले बता देता हूँ। बैड न्यूज़ दोस्तों ये है कि ये अभी भी इंडिया में लॉन्च नहीं हुआ है। तो मैंने अपडेट करने के तुरंत बाद कोशिश किया इसको बिना वीपीएन या डीएनएस के ओपन करने का, तो वही एरर दिखा रहा था, सर्वर इज बिजी। तो अभी भी मैं गेम को ओपन कर रहा हूँ सोलो वीपीएन से, फिलीपीन सर्वर से। तो आप गेम का वर्जन ऊपर कोने में देख सकते हो 0.9.0 है, पहले 0.5.1 था, तो इन्होंने 0.6 लॉन्च नहीं किया है, डायरेक्टली 0.9.0 कर दिया है। सो गेम हमारा हमारे सामने ओपन हो रहा है। सबसे बड़ा चेंज आप लोगों को बता देता हूँ, ये भी एक सैड न्यूज़ है। सैड न्यूज़ दोस्तों ये है कि गेम का साइज जो है अब डायरेक्ट three hundred and fifty two M B कर दिया है। प्ले स्टोर में three hundred and fifty two M B दिखा रहा है, तो पहले मेरे ख्याल से 270 या 80 के अराउंड था मेरे, तो आप देख सकते हो 70-80 एम बी के अराउंड गेम का जो साइज़ है वो बढ़ा दिया है। और होम स्क्रीन ये आप देख सकते हो दोस्तों, होम स्क्रीन होम स्क्रीन में मैं जो थोड़ा बहुत चेंज नोटिस कर रहा हूँ दोस्तों वो ये है कि ये जो प्लेयर है पहले काफ़ी छोटा छोटा दिखाई देता था, लेकिन अब थोड़ा सा बड़ा दिखाई दे रहा है। और मेरे ख्याल से इन्होंने ग्राफिक्स में भी थोड़ा बहुत चेंज किया है। मैं नोटिस कर रहा हूँ कि इसमें मैं कोई भी जी एफ एक्स टूल यूज़ नहीं कर रहा हूँ, ये डिफ़ॉल्ट ग्राफिक्स है। तो दोस्तों ग्राफिक्स में मैं नोटिस कर रहा हूँ कुछ थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट है। उसके अलावा दोस्तों ये जो आपको टैक्स दिख रहा है, ये क्लासिक वगैरह या फिर ये जो ये एकदम पहले जो है इतना क्लियर नहीं दिखाई देता था, बट अब एकदम क्लियर दिखाई दे रहा। तो सेटिंग्स में हम देखते हैं क्या कुछ नया, कुछ अगर किन्होंने कुछ नया ऐड किया है क्या। तो बेसिकली सेटिंग्स में दोस्तों वही है, कंट्रोल्स में या व्हाट जो चीज़ हमें चाहिए था दोस्तों फाइनली आ गया है। अब हम कंट्रोल्स में, वाह यार मैं बहुत खुश हूँ इस अपडेट से यार। customise कर सकते हैं हम अब कंट्रोल्स को। सो ये फायर बटन को इधर से उधर ला सकते हैं और बड़ी अच्छी चीज़ है यार। मैं बहुत ही दिलों बहुत मतलब विश कर रहा था कि ये मतलब ये जो customise वाला ऑप्शन है वो आ जाए, तो ये बहुत बड़ा गुड न्यूज़ है हमारे लिए। सो सेटिंग्स में एक ये चेंज हुआ है। उसके अलावा देखते हैं कुछ और चेंज किया है कि इन्होंने, पिकअप तो और सारे सेटिंग्स वही हैं। सो या और ग्राफिक्स कंट्रोल्स अभी आए नहीं कि ग्राफिक्स को आप चेंज कर सके। हालांकि सबसे बड़ा जो मेरे को चाहिए था वो ये है customise कर सके हम कंट्रोल्स को, वो फाइनली आ गया है। सो दैट्स रियली ग्रेट. इसका स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ मैं ताकि अभी थंबनेल में काम आने वाला है। सो, अब वापस पीछे जाते हैं, यहाँ पे क्या करने का ऑप्शन क्या है, चलो ओके। सो ये बहुत ही बड़ा चेंज मेरे को लगा और बहुत ही अच्छा चेंज लगा। उसके अलावा होम स्क्रीन में ज़्यादा कुछ नया देखने को हमें नहीं मिलेगा, वही पुराने सेटिंग्स हैं। तो हम एक स्टार्ट में क्लिक कर, स्टार्ट में क्लिक कर देते हैं गेम को। लेट्स सी कि क्या गेम लोडिंग में अटकता है या ऐसा कुछ होता है या नहीं होता है। So this is really good update यार मेरे हिसाब से। ग्राफिक्स में काफ़ी हद तक इन्होंने अच्छा इंप्रूवमेंट किया है। उसके अलावा सेटिंग्स में जो मोस्ट अवेटेड फीचर्स था, मतलब बहुत लोग चाहते थे कि जो कंट्रोल्स है उसको customise हम कर सकें, तो फाइनली उसको हम अब कर सकते हैं। सो, अभी मैंने एक मैच स्टार्ट कर दिया है, बट ये लोडिंग पे ही अटक रहा है, I don't know. तो लेट्स सी, इसको वीडियो को थोड़ा सा रोकता हूँ मैं ताकि वीडियो लंबा ना हो। हो सो दोस्तों काफ़ी टाइम लगा लोडिंग वो होने के लिए, बट देख सकते हो आप ग्राफिक्स में बहुत ही इन्होंने इंप्रूवमेंट किया है, नो डाउट ग्राफिक्स में बहुत ही ज़्यादा इंप्रूवमेंट दिख रहा हूँ। और उसके अलावा पिंग भी काफ़ी कम आ रहा है, कि पिंग भी जो है काफ़ी कम आ रहा है, नो डाउट इन्होंने ग्राफिक्स में बहुत ही ज़्यादा इंप्रूवमेंट किया है दोस्तों। सो जैसे कि अभी बहुत सारे लोगों को पता नहीं है ये अपडेट आया आया हुआ है, इसलिए वो जब मैचिंग में थोड़ा सा टाइम लग रहा है। तो मेरे ख्याल से बहुत ही अच्छा अपडेट है ये। बट सैड न्यूज़ बस ये है दोस्तों कि इन्होंने जो है पबजी मोबाइल लाइट को अभी इंडिया में ऑफिशियली लॉन्च नहीं किया। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और नेक्स्ट वीडियो तुरंत आने वाला है कुछ ही देर में कि इसको आप कैसे डाउनलोड कर सकते हो इस अपडेट को। तो वर्जन है 0.9.0। सो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और बने रहिए इस चैनल से। नेक्स्ट वीडियो तुरंत आने वाला है कुछ ही देर में, घंटे या दो घंटे के बाद, कि इसको कैसे डाउनलोड करना है। बाय बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में तुरंत।